हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मेनली आपको आगामी H P J B T commission, S I conductor, J Y T post code नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर, पटवारी और वेरियस एग्ज़ाम जो आने वाले समय में कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। Instagram आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दे और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, जैसे इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसमें बोला गया है कि इनमें से कौन सी प्राथमिक चट्टानें कही जाती हैं। तो which are called as a primary rocks, आपने बताना है कि प्राथमिक चट्टानें जो है वो किन्हें कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वे आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, आग्नेय चट्टानें। इग्नियस रॉक्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। प्राथमिक चट्टानें जो है वो आग्नेय चट्टानों को कहा जाता है, इग्नियस रॉक्स को कहा जाता है। अब इनके बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं कि आग्नेय चट्टानें हो, होती कौन सी हैं, इग्नियस रॉक्स कौन सी होती हैं। तो आग्नेय चट्टानों का जो निर्माण होता है वे ज्वालामुखी उद्गार किस्में भूगर्भ से निकलने वाली लावा के जमकर ठंडा हो जाने के पश्चात होता है। जैसे आग्नेय चट्टानों के जो एग्जाम्पल्स हैं, उदाहरण है, वे आपने याद रखना है। ग्रेनाइट हो गया, बेसाल्ट हो गया, गैब्रो हो गया, जायोराइट हो गया, पिटस्टोन हो गया, प्यूमिस हो गया, पेगमाटाइट हो गया। ये जो है वो आपके आग्नेय चट्टानों के एग्जाम्पल हैं, ये आपने याद रखना है। आग्नेय चट्टानें कौन सी होती हैं, इनका निर्माण जो होता है वो ज्वालामुखी उद्गार किस्में भूगर्भ से निकलने वाले लावा के जमकर ठंडा हो जाने से होता है। और उसके बाद बात करते हैं हम सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में, अवसादी चट्टानें कौन सी होती हैं। तो अपरदन की प्रक्रिया द्वारा पूर्व विद्यमान शैलों अथवा जैविक स्रोतों से प्राप्त पदार्थों से बनी जो शैलें होती हैं उन्हें अवसादी शैलें कहा, कहा जाता है। और ये संपूर्ण भूपृष्ठ के 75% भाग पर पाई जाती है। तो संपूर्ण भूपृष्ठ के भाग पर ये 75% जो है वो पाई जाती है सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती है, अवसादी चट्टानें जो होती हैं, ये आपने याद रखना है। उसी तरह मेटामॉर्फिक रॉक्स कौन सी होती हैं, कायांतरित चट्टानें या फिर इन्हें रूपांतरित चट्टानें भी कहा जाता है। तो कायांतरित चट्टानें जो होती हैं ये आग्नेय और अवसादी शैलों जो प्राय वलन, भ्रंशन और पर्वत निर्माण काल में ऊष्मा और दाब के प्रयुक्त होने से यांत्रिक और रासायनिक परिवर्तन से बनी होती हैं, ये आपने याद रखना है। इसके एग्जाम्पल जो हैं स्लेट हो गया, सिस्ट हो गया, क्वार्ट्जाइट हो गया, संगमरमर हो गया, नीस हो गया, ये सभी जो हैं वो आपके मेटामॉर्फिक रॉक्स के कायांतरित चट्टानों के एग्जाम्पल हैं। और आग्नेय चट्टानों के एग्जाम्पल तो आपने याद रखने ही हैं, granite, basalt, gabbro, xyrites, pitchstone, pumice और पेगमा पेगमाटाइट हो गया। अगले प्रश्न में चलते हैं। रिक्टर स्केल का जो उपयोग है वे क्या नापने के लिए किया जाता है? Richter scale is used for measuring. तो जो रिक्टर स्केल है उसको, रिक्टर स्केल का उपयोग जो है वो क्या नापने के लिए किया जाता है? इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, कई बार क्वेश्चन ये पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर 78 का जो राइट आंसर है वे आपका ऑप्शन नंबर सी है, भूकंप की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ एन अर्थक्वेक। भूकंप की तीव्रता को नापने के लिए रिक्टर स्केल जो है उसका उपयोग जो है वो किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं, जैसे अर्थक्वेक से रिलेटेड है तो भूकंप पहले आपको पता होना चाहिए भूकंप होता क्या है। तो भूकंप जो है वो भूपटल की कंपन अथवा लहर है जो धरातल के नीचे अथवा ऊपर चट्टानों के लचीलेपन या गुरुत्वाकर्षण की सम स्थिति में परिवर्तित होने पर उत्पन्न होती है। अब कुछ टर्म्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, जैसे सिस्मोग्राफ क्या होता है। तो भूकंपीय तरंगों को मापने के यंत्र को सिस्मोग्राफ कहा जाता है, भूकंप मापी कहा जाता है। सिस्मोलॉजी किसे कहा जाता है? भूकंप का विज्ञान, ये आपने याद रखना है। साइंस ऑफ अर्थक्वेक जो है उसे सिस्मोलॉजी कहा जाता है। फोकस क्या होता है? फोकस होता है जहाँ पर भूकंप का सबसे पहले सर्वप्रथम जहाँ पर आविर्भाव होता है। एपिसेंटर क्या होता है? एपिसेंटर होता है जहाँ पर सर्वप्रथम भूकंप लहरों का अनुभव होता है, ये भी आपने याद रखना है। सम भूकंपीय रेखा, आइसोसेस्मल लाइन जो होती है वे कौन सी होती है? तो भूकंप केंद्र के चारों ओर समान भूकंपीय तीव्रता की खींचे जाने वाली जो रेखाएं होती हैं उन्हें सम भूकंपीय रेखा कहा जाता है। रिक्टर पैमाना जो होता है, रिक्टर पैमाने की बात करते हैं तो रिक्टर स्केल जो होता है ये भूकंप के समय प्रयुक्त होने वाली ऊर्जा के मापन पर आधारित है और इस स्केल में, इस पैमाने पर भूकंप के वेग में एक अंक की वृद्धि जो है वो दस गुना अधिक तीव्रता को दर्शाता है। और एक पहले हुआ करता था मर्केली पैमाना, मर्केली स्केल, जो इसमें भूकंप का मापन जो था वो भूकंप द्वारा होने वाली क्षति के आधार पर किया जाता था, लेकिन अब इस पैमाने का उपयोग जो है वो नहीं किया जाता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। सियाचिन हिमनद जो है वो स्थित है, सियाचिन ग्लेशियर लाइज इन। तो सियाचिन हिमनद जो है, ग्लेशियर जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये आपको बताइए काराकोरम श्रृंखला में है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें बोला गया कि वायुमंडल की वायुमंडल की वायुमंडल का सबसे जो निम्न स्तर है वह कौन सी है? The lowest layer of atmosphere is. तो वायुमंडल की जो सबसे निचली परत है वे कौन सी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है, ट्रोपोस्फियर जो है, क्षोभ मंडल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्षोभ मंडल जो है वे वायुमंडल की सबसे निचली परत है, ये आपने याद रखना है। आपको पता है वायुमंडल को तापमान के आधार पर, टेम्परेचर्स के आधार पर पांच लेयर्स में, पांच मंडलों में विभाजित किया गया है। वो पांच मंडल कौन कौन से हैं? क्षोभ मंडल हो गया, समताप मंडल हो गया, मध्य मंडल हो गया, आयन मंडल हो गया और बाह्य मंडल हो गया। अब इनके बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो बात करते हैं ट्रोपोस्फेयर के बारे में, यानी कि क्षोभ मंडल के बारे में। तो ये वायुमंडल की सबसे निचली परत है। इस परत की जो ऊंचाई है वह भूमध्य रेखा पर 16 किलोमीटर है और ध्रुवों पर, पोल्स पर 8 किलोमीटर है। क्षोभ मंडल में समस्त मौसमी परिवर्तन होते हैं, जिस कारण इसे परिवर्तन मंडल भी कहा जाता है। और इस परत में क्षोभ मंडल में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर का ह्रास होता है, डिक्रीज होता है, जिसे ताप की सामान्य ह्रास दर कहा जाता है। तो परिवर्तन मंडल भी कहा जाता है क्षोभ मंडल को, ट्रोपोस्फियर को, क्योंकि यहाँ पे समस्त मौसमी परिवर्तन होते हैं। उसके बाद बात करते हैं समताप मंडल के बारे में, स्ट्रेटोस्फीयर के बारे में। तो क्षोभ सीमा के ऊपर स्थित परत जो भूमध्य रेखा के ऊपर लगभग अठारह किलोमीटर और ध्रुवों पर पचास किलोमीटर तक होती है, उसे समताप मंडल कहा जाता है। इस परत के निचले भाग में तापमान जो है वो स्थिर रहता है, कांस्टेंट रहता है, जिस कारण इसे समताप मंडल कहा जाता है। ये समताप मंडल जो है वो मौसमी संबंधी घटनाओं से मुक्त है, इसलिए वायुयान की उड़ान के लिए ये एक आदर्श परत है। तो ये आपने याद रखना है, जो वायुयान उड़ते हैं, एरोप्लेन्स वगैरह उड़ते हैं, वे किस वे किस लेयर में उड़ते हैं? तो वो समताप मंडल स्ट्रेटोस्फीयर में उड़ते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ जो ये लेयर जो है वो मौसमी संबंधी घटनाओं से जो है वो मुक्त है, ये आपने याद रखना है। इस मंडल में 15 से 35 किलोमीटर के बीच ओजोन गैस पाई जाती है, जो अल्ट्रावायलेट रेज यानी कि जो पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करती है। उसके बाद बात करते हैं आयन मंडल के बारे में। एक आपका उसके बाद आती है आपकी लेयर मध्य मंडल मेसोस्फीयर के बारे में। तो मध्य मंडल का जो विस्तार है वह सागर तल से 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक जा, पाया जाता है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में पुनः गिरावट होने लगती है, ये भी आपने याद रखना है। आयन मंडल के बारे में बात करते हैं। आयन मंडल जो है, आयनोस्फीयर जो है, पृथ्वी सतह से 80 से 640 किलोमीटर की ऊंचाई पर आया, की ऊंचाई तक आयन मंडल पाया जाता है। ऊंचाई के साथ इस मंडल में तापमान की वृद्धि होती है, ये आपने याद रखना है। टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होता है। यहाँ पर विद्युत चुंबकीय कण पाए जाते हैं और रेडियो तरंगों, रेडियो वेव्स का परावर्तन होता है, ये भी आपने याद रखना है। और लास्ट जो लेयर है आपकी पांचवी वे आपकी एग्जोस्फीयर है। कौन सी है? एग्जोस्फीयर है, जिसे बाह्य मंडल भी कहा जाता है। तो आयन मंडल के ऊपर वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत जो है वो बाह्य मंडल कहा जाता है उसे। और इस मंडल में, इस लेयर में हाइड्रोजन और हीलियम गैसों की जो है वो प्रधानता है, कई मात्रा में वे पाई जाती हैं, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन लेयर से जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, इसलिए हमने इसको थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लिया। अब बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। सामान्यतः किस ऊंचाई पर पक्षाभ मेघ पाए जाते हैं? Cirrus clouds are generally found at the height of. तो पक्षाभ मेघ जो हैं, बादल जो हैं वो पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं, इस आपको ये पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह छः से बारह किलोमीटर की ऊंचाई पर ये पाए जाते हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं। वे महासागर है जिसकी गहराई जो है वो सबसे अधिक है। The ocean which has the greatest depth is the. तो किस महासागर की गहराई जो है वो सबसे अधिक है, सबसे गहरा महासागर कौन सा है? क्वेश्चन नंबर एटी वन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर बी है, प्रशांत महासागर जो है, पैसिफिक ओशन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। विश्व के आपको पता है वर्ल्ड के चार प्रमुख महासागर हैं, चार प्रमुख ओशंस हैं। कौन कौन से हैं? प्रशांत महासागर हो गया, अंटार्कटिक महासागर हो गया, हिंद महासागर हो गया, आर्कटिक महासागर हो गया। अब इनको एक बार एक बार डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। बात करते हैं प्रशांत महासागर के बारे में, पैसिफिक ओशन के बारे में। तो ये विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर है। इसकी जो आकृति है वे त्रिभुज आकार की है। पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है, ये भी आपने याद रखना है। पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर ये फैला हुआ है। विश्व की सबसे गहरी गर्त जो है वो मरियाना बीच जो है वो भी यहीं पर स्थित है। तो ये आपने याद रखना है, प्रशांत महासागर जो है वो विश्व का सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा और सबसे गहरा महासागर है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद में बात करते हैं अंटार्कटिक महासागर के बारे में। अंटार्कटिक महासागर जो है, अंटार्कटिक ओशन जो है, सारगस सागर उत्तरी अंटार्कटिक महासागर में स्थित है, जहां शांत और गतिहीन जल जो है वो पाया जाता है। और इसकी आकृति जो है वह एस आकार की है। अंटार्कटिक महासागर की जो आकृति है वे एस आकार की है, ये आपने याद रखना है। इसके पश्चिम में उत्तरी और दक्षिण अमेरिका, उत्तरी तथा दक्षिण अमेरिका और पूर्व में यूरोप और अफ्रीका जो हैं वो स्थित हैं, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं इंडियन ओशन के बारे में, हिंद महासागर के बारे में।
तो हिंद महासागर जो है ये एक और प्रशांत महासागर तथा दूसरी ओर अटलांटिक महासागर से मिला है, जिसे अर्ध महासागर भी कहा जाता है। ये भी आपने याद रखना है। इसके जावा के दक्षिण में सुंडा गर्त और डाय डायमेंटिना गर्त जो है वो पाई जाती है। हिंद महासागर का जो सबसे बड़ा द्वीप है वे मेडागास्कर है, ये आपने याद रखना है। हिंद महासागर का जो सबसे बड़ा द्वीप है वे कौन सा है? वे मेडागास्कर है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपने, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। उसी तरह बात करते हैं आर्कटिक महासागर के बारे में। आर्कटिक आर्कटिक महासागर जो है इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। और ये सबसे छोटा महासागर है। विश्व का सबसे चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट जो है वो भी इसी महासागर में है। और ग्रीनलैंड और नॉर्वे जो है वो इसके प्रमुख बेसिन है, ये आपने याद रखना है। तो विश्व का जो सबसे बड़ा और गहरा महासागर है वे कौन सा है? वे प्रशांत महासागर है। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर है, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया है कि high tides are also called, तो उच्च ज्वार भाटा को ये भी कहा जाता है। तो उच्च ज्वार भाटा को क्या कहा जाता है? Question number forty, question number eighty two का जो एटी थ्री का जो राइट आंसर होगा वे आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसे स्प्रिंग टाइड्स भी कहा जाता है, वह तो ज्वार जो है वो भी कहा जाता है। तो इसके बारे में बात करते हैं ज्वार भाटा भाटा के बारे में, टाइड्स के बारे में। तो सूर्य और चंद्रमा की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने तथा गिरने को ज्वार भाटा कहा जाता है, ये आपने याद रखना है। और इससे उत्पन्न तरंगों को ज्वारीय तरंग कहा जाता है। अब बात करते हैं सागरीय टाइड के बारे में। तो सागरीय जल के ऊपर उठकर तट की ओर बढ़ने को ज्वार कहा जाता है और उस समय निर्मित उच्च जल तल को उच्च ज्वार कहा जाता है, हाई टाइड कहा जाता है। और सागरीय जल के नीचे गिरकर सागर पीछे लौटने को भाटा तथा उसमें निर्मित होने वाले जल को निम्न ज्वार यानी कि लो लो टाइड जो है वो कहा जाता है। अब बात करते हैं ज्वार का समय जो होता है वे कब होता है। तो प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन 12 घंटे 26 मिनट बाद ज्वार और ज्वार के 6 घंटे 13 मिनट बाद भाटा आता है। एक बार केंद्र एक बार केंद्र एक ज्वार केंद्र को चंद्रमा के सामने आने में 24 घंटे बावन मिनट लगते हैं। 24 घंटे में प्रत्येक स्थान पर दो बार ज्वार और दो बार भाटा आता है। पृथ्वी पर एक ही समय में दो बार ज्वार उत्पन्न होते हैं, एक तो चंद्रमा के सामने और दूसरा ठीक उसके पीछे। अब बात करते हैं स्प्रिंग टाइड के बारे में। स्प्रिंग टाइड।
स्प्रिंग टाइड जो होता है दीर्घ ज्वार जिसे कहा जाता है। पूर्णिमा और अमावस्या के दिन दीर्घ ज्वार यानी कि स्प्रिंग टाइड की उत्पत्ति होती है, क्योंकि इस दिन सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी जो है वो तीनों एक ही सीध में होते हैं। तो स्प्रिंग टाइड क्या होता है? स्प्रिंग टाइड की जो उत्पत्ति होती है वह ज्वार की, ये पूर्णिमा और अमावस्या के दिन इसकी उत्पत्ति होती है, क्योंकि इस दिन सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी जो है वो तीनों एक सीध में होते हैं। विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार जो है वो कनाडा की फंडी की खाड़ी में आता है, ये भी आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन ये जो है वो पूछा गया है। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया कि पादप जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? The plants which prepare their own food are called. तो उन्हें क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर एटी फोर का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर बी है, उन्हें ऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ओजोन क्षीणता का जो मुख्य कारण है, ozone depletion is mainly caused by. तो ओजोन क्षीणता का जो मुख्य उदाहरण है वे क्या है? क्वेश्चन नंबर एटी फाइव का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर बी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है जिसे सी एफ सी कहा जाता है, ये ओजोन क्षीणता का मुख्य कारण है। अगले प्रश्न में चलते हैं। विश्व किस महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या है? तो which continent has the largest population, सबसे अधिक जो जनसंख्या है वे किस महाद्वीप में है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वे आपका ऑप्शन नंबर बी है, एशिया महाद्वीप जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। एशिया आपको पता है पृथ्वी पर ये सबसे बड़ा महाद्वीप है जो विश्व के लगभग उनतीस दशमलव पाँच प्रतिशत क्षेत्रफल पर जो है वो विस्तृत है, फैला हुआ है। सर्वाधिक लंबी जो तटीय सीमा है, कोस्ट लाइन जो है वो एशिया महाद्वीप की ही है। एशिया में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश चीन है और सबसे छोटा जो है वो मालद्वीप है। श्रीलंका को सिंहल द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। एशिया का सबसे गर्म स्थान जैकोबाबाद है जो कि पाकिस्तान में स्थित है और सबसे ठंडा स्थान जो है वो बर्खिवांस्क है जिसे पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहा जाता है। एशिया महाद्वीप में कुल अड़तालीस देश अवस्थित हैं। चीन सबसे बड़ा देश है जिसकी सीमा जो है वो चौदह देशों को छूती है और विश्व में सर्वाधिक जो विश्व में सर्वाधिक है। उसके बाद बात कर लेते हैं यूरोप महाद्वीप के बारे में। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सात महाद्वीपों में इसका छठा स्थान है, ये आपने याद रखना है। बात करते हैं उत्तरी अमेरिका के बारे में। उत्तरी अमेरिका का उत्तरी अमेरिका जो है विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। अमेरिका की जो खोज थी वो चौदह सौ बानवे में कोलंबस द्वारा की गई थी, अतः इसे न्यू वर्ल्ड भी कहा जाता है, ये आपने याद रखना है, इसे न्यू वर्ल्ड।
न्यू वर्ल्ड भी कहा जाता है। और उसके बाद बात करते हैं हम अफ्रीका महाद्वीप के बारे में। अफ्रीका महाद्वीप जो है, अफ्रीका महाद्वीप को ब्लैक कॉन्टिनेंट, काला या अंध महाद्वीप भी कहा जाता है। इसे पठारी महाद्वीप भी कहा जाता है, ये भी आपने याद रखना है। अफ्रीका ही एक ऐसा महाद्वीप है जिसे कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा जो है वो तीनों ही काटती हैं, ये भी आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। और उसके बाद दक्षिण अमेरिका जो है ये विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया जो है वो ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की जो खोज थी वो एबल तस्मान और कप्तान जेम्स कुक ने की थी। और लास्ट में अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में बात करते हैं। नॉर्वे के एक अन्वेषक रोनाल्ड एमंडसन को सबसे पहले वर्ष 1911 ईस्वी में दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने में सफलता मिली थी। तो विश्व में कुल कितने महाद्वीप हैं? सात महाद्वीप हैं। अब कौन कौन से हैं? एशिया हो गया, अफ्रीका हो गया, नॉर्थ अमेरिका हो गया, दक्षिण अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया और अंटार्कटिका हो गया। तो ये आपने याद रखना है। तो किस महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या है? तो वो आपको पता है, वो एशिया महाद्वीप में है। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया कि किस पेड़ की छाल से कुनैन निष्कर्षित की जाती है? Quinine is extracted from the bark of which tree? तो क्वेश्चन नंबर 87 का जो राइट आंसर है वे आपका ऑप्शन नंबर बी है, सिनकोना जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस वीडियो को लास्ट क्वेश्चन है। इसमें बोला गया कि कौन सा देश जो है विश्व का चीनी का कटोरा नाम से जाना जाता है? Which country is known as the sugar bowl of the world? तो विश्व का चीनी का कटोरा जो है वो किस देश को कहा जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर है सी है, क्यूबा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्यूबा को विश्व का चीनी का कटोरा जो है वो कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो मैंने आपको आगामी H P J B T commission, S I conductor, J O T post code नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर, पटवारी और वेरियस एग्जाम जो आने वाले समय में कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स.